जिस तरफ हम जा रहे हैं, अगर हम इस बरबादी को यहीं नहीं रोकेंगे, इस पर अंकुष नहीं लगाएंगे, तो हम बहुत मुश्किल में फस जाएंगे. देखें, 1950 के दशक में एक घोटाला हुआ था, जीप स्कैम, उसमें देश को 52 लाक रुपयों का नुकसान हुआ, उस वक्त के हिसाब से एक बड़ी रकम थी, पर फिर भी आप देखिए कि 52 लाक में कितने जीरो होते हैं, और भी कई घोटाले थे, LIC में मुंदरा घोटाला, भारत बैंक का डालमिया घोटाला, नगरवाला स्कैम, सेंटरल बैंक में, हर साल घोटाले होते थे, सोचने वाली बात ये भी है कि सब घोटाले तो बाहर भी नहीं आते हैं, सौ में से कोई एक या दो ही जनता के सामने आप आते हैं, अब 2010 पे आते हैं, Commonwealth Games, 70,000 करोड का घो अगर 1,86,000 करोड रुपए का एक घोटाला होता है, तो देश की अर्थव्यवस्था पर क्या आसर होगा, आप अंदाजा लगा सकते हैं 1987 में देश के प्रधानमंत्री ने क्या कहा था वो याद कीजिए, स्वर्गिय राजीव गांधी ने कहा था कि सरकार एक रुपया गरीबों के लिए खर्चती है, तो उसमें से सिर्फ 15 पैसे ही उन तक पहुँचते हैं कुछ वक्त पहले करनाटक में हमने पढ़ा कि गरीबों को एक रुपय किलो चावल देने की घोशना हुई है, जिसके लिए सरकार एक मोटी रकम खर्च कर रही है कुछ हफते ही बीते थे कि अखबारों में ये रिपोर्ट सानी शुरू हो गएं कि जो पैसा गरीबों को एक रुपय के हिसाब से चावल देने के लिए खर्चा जा रहा है, उससे जो चावल खरीदा जाता है, वो या तो एकदम सड़ा हुआ होता है, या जहां अच्छे च चावल की खरीद हुई है, वहाँ उसे गोदामों से चुरा चुरा के प्राइविट लोगों को दे दिया गया है, इस तरीके से पैसे की लूट हो रही है, कैसे बच पाएंगे हम, सर इस तरह के घोटालों का ब्रश्टाचार का आम लोगों की जिन्देगी पर कैसे असर ये, वो पैसा 85 फीसद ही चुरा लिया जाता है, देश के प्रधानमंतरी ने कहा था, मैं नहीं कह रहा, मेरे अंदाजे से तो अगर 1988 में एक रुपए में 15 पैसे ही सही जगे पर पहुँचते थे, तो आज 5 रुपएों में से 15 पैसे पहुँचेंगे, ये हो रही है हमारी रखी, हम लोग आप, आप हेल्थ केर को लीजे, सरकारी अस्पतालों को काफी नजदीक से मैंने देखा है कि वहां क्या हो रहा है, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, 2010 में एक गाउं की महिला डिलिवरी के लिए सरकारी अस्पताल आई, उससे पैसे मांगे गए, उसके पास पैसे नहीं थे, अस्पताल ने साफ इंकार कर दिया, महिला के साथ जो व्यक्ती था, वो पैसों का इंतजाम करने गाउं भागा, फिर अस्पताल वालों ने महिला को कहा, कि यहां मत बैठो, बाहर जाओ, वो बेचारी उस हालत में, सडक पार करके, बाहर बस्टॉप पर ज असानियत भी पूरी तरह से खो रहे हैं, हम इंसान से शैतान बन रहे हैं, हमें इस बात से कोई फरक नहीं पड़ रहा कि दूसरे लोगों के साथ क्या हो रहा है, हर जगे, हर डिपार्टमेंट का यही हाल है, कुछ इमानदार लोग भी हैं, मैं यह नहीं कह रहा कि सभी 125 कर कर कहता है कि आप भरष्ट हैं, करप्ट हैं, तो सामने वाला इंकार नहीं करता, वो पलट कर कहता है कि आप नहीं हो क्या भरष्ट हैं, ऐसी सोच बन चुकी है, यहां जो नौजवान मौजूद हैं, उनसे मैं कुछ कहना चाहते हैं, मेरी पीड़ी के लोग अब हालात नही बदल पाएंगे, अब सिर्फ आप ही हालात बदल सकते हैं, और आपके लिए अच्छी बात यह है कि लालच सब सरहदें पार कर चुका है, सिर्के उपर निकल गया है, अब और उपर जाने की जगे ही नहीं बची, आपके पास मौका है उसे नीचे लाने का, यह काम आपको जरूर करना है, मेरी खातिर नहीं, अपनी खातिर, अपने बच्चों की खातिर,